जय माता दी, नमस्ते। तो आज की इस वीडियो में हम लोग शिवलिंग के ऊपर बांधी जाने वाली मटकी को क्या कहते हैं, इसके बारे में जानेंगे और इसे कब बांधा जाता है और क्यों बांधा जाता है। हम कई बार शिवलिंग के ऊपर एक मटकी बंधी हुई देखते हैं, जिसमें से बूंद बूंद पानी शिवलिंग पर गिरता रहता है। ये दृश्य अक्सर गर्मी के दिनों में देखने को मिलता है। इस परंपरा से जुड़ी कई बातें हैं जिसके बारे में जानना बहुत ही आवश्यक है। तो चलिए हम इसके बारे में जानते हैं। इन दिनों बैसाख मास चल रहा है, जो पाँच मई तक रहेगा। इस महीने में शिवलिंग के ऊपर एक पानी से भरी मटकी बांधने की परंपरा है। इस मटकी से बूंद बूंद पानी शिवलिंग पर गिरता रहता है। बैसाख मास में ही ऐसा क्यों किया जाता है और इस परंपरा का क्या महत्व है, इससे जुड़ी कई कथाएँ और मान्यताएँ हमारे समाज में प्रचलित हैं। आज हम आपको इसी परंपरा से जुड़ी खास बातें बता रहे हैं। इस मटकी को क्या कहते हैं? शिवलिंग के ऊपर जो पानी से भरी मटकी बांधी जाती है उसे गलंतिका कहा जाता है। गलंतिका का शाब्दिक अर्थ है जल पिलाने का करवा या बर्तन। इस मटकी के नीचे की ओर एक छोटा सा छेद होता है, जिसमें से एक एक बूंद पानी शिवलिंग पर निरंतर गिरता रहता है। ये मटकी मिट्टी या किसी अन्य धातु की भी हो सकती है। इस इस बात का विशेष ध्यान रखा जाता है कि इस मटकी का पानी खत्म न हो। क्या है इस परंपरा से जुड़ी इसे क्या है इस परंपरा से जुड़ी कथा? तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। धर्म ग्रंथों के अनुसार समुद्र मंथन करने पर सबसे पहले कालकूट नाम का भयंकर विष निकला, जिससे संसार में त्राही त्राही मच गई। तब शिव जी ने उस विष को अपने गले में धारण कर लिया। मान्यताओं के अनुसार वैशाख मास में जब अत्यधिक गर्मी पड़ने लगती है, जो कालकूट विष के कारण शिव जी के शरीर का तापमान बढ़ने लगता है, तब उसे तापमान को नियंत्रित रखने के लिए ही शिवलिंग पर गलंतिका बांधी जाती है, जिसमें से बूंद बूंद टपकता जल शिव जी को ठंडक प्रदान करता है। शिवलिंग पर प्रतिदिन लोगों द्वारा जल चढ़ाया जाता है। इसके पीछे भी यही कारण है कि शिव जी के शरीर का तापमान समान रहे। गर्मी के दिनों दिनों में तापमान की तापमान अधिक रहता है, इसलिए इस समय गलंतिका बांधी जाती है ताकि निरंतर रूप से शिवलिंग पर जल की धारा गिरती रहे।
वैशाख मास में लगभग हर मंदिर में शिवलिंग के ऊपर गलंतिका बांधी जाती है। इस परंपरा में ये बात ध्यान रखने वाली है, जो गलंतिका में डाला जाने वाला जल पूरी तरह से शुद्ध हो। चूँकि यह जल शिवलिंग पर गिरता है, इसलिए इसका शुद्ध होना अति आवश्यक है। अगर किसी अपवित्र स्रोत से लिया गया जल गलंतिका में डालने से भविष्य में परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। अतः साफ और शुद्धता का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो ये जानकारी आपको कैसा लगा Comment में ज़रूर बताएं और आपका कोई सवाल हो तो Comment में ज़रूर पूछें। जय माता दी।